हाई फ्रेंट्स, आज हम लोग, SYJC 12th Standard Chapter 1st Mathematical Logic के थर्ड टॉपिक का अध्यान करेंगे स्टुट्स, दो लॉजिकल स्टेटमेंट्स को जॉइंट करने के लिए ये चार तरीके हैं, इस चारों तरीकों के अलग-अलग नाम दिये गए अगर दो सेंटेंज को एंड से जॉइंट कर रहे हो, तो हम कहते हैं कंजंसन और दो लॉजिकल स्टेटमेंट्स को अगर और से जॉइंट कर रहे हो, तो उसे हम कहते हैं इस जॉइंट कर रहे हो, तो से हम कहते हैं इस जॉइंट कर रहे हो, तो से हम कहते हैं इस जॉइंट कर रहे हो, तो से हम कहते हैं इस जॉइंट कर रहे हो, तो से हम कहते हैं इस two logical statements, we are jointing with help of the word if and only if, then it is called by conditional, that is, double implication. Students, इन चारों jointers को clear cut समझने के लिए हम कुछ truth table देखते हैं, truth table को बनाने के लिए कुछ rule है, वो rule follow करना है, लेकिन students rule समझ लेते हैं, follow कर लेते हैं, लेकिन last तक याद नहीं रखपाते हैं, easy है, फिर भी confused हो जाते हैं, भूल जाते हैं, तो पहले मैं mathematical rules से truth table बना कर दिखाऊँगा, उसके बाद long time अगर याद रखना है, तो एक story, एक slogan time याद रखेंगे, तो लंबे समय तक याद रहेगा, truth values कैसे आते हैं, तो दो बार हम इस truth table को बनाएंगे, एक बार mathematical rule follow कर की, और एक बार slogans use कर की, देखें, आप लोगों को कौन सा पसंद आता है, तो let's start, and, तो rule के हिसाब से होता है, and के लिए, and के लिए rule है, अगर दोनों true हैं, तो true, अगर एक भी false दिख गया, तो false, देखें, rule simple है, दोनो statement, दोनो logical statement true है, तो ही, and दोरा joint करने पर final answer true होगा, एक भी अगर false आ जाता है, तो final answer का होगा, false, ठीक है, अच्छा, अब इसी चीज़ को मैं slogan के मदद से बताने की कोशिस करता हूँ, देखें, slogans, याद रखना सही बात नहीं है, लेकिं, long time के लिए, याद रखने के लिए, एक ये easy तरीका है, तो, देखें, आपको पसंद आता है, या ने, आपको करना क्या है, P means, पड़ित बढ़िये, और क्यों मिन्स, अच्छुन समझेए, एंड मतलब गले मिलना समझेए, गले मिलना, अब पड़ित और अच्छुत गले मिलने, तो समाज किस नजरिये से देखेगा, उसी नजरिये से आप एसर लिखेजेए, बताए, पड़ित और पड़ित, पड़ित हम किसे इजिन कर रहे हैं, टी को, और अच्छुत किसे कह रहे हैं हम, एफ को, ठीक है, मतलब false, तो इस देखे, टी मिलन्स पंडित, यह भी टी मिलन्स पंडित, तो यह दोनों पंडित है, और अगर गले मिल रहे हैं, तो पंडित और पंडित गले मिलेंगे, तो पंडित बचा देगा, समाज क्या कहेँगा, वो शुद्ध पंडित है, तो पंडित पंडित गले मिलेंगे, तो पंडित बचा है, पंडित मिलेगा, ऐसा है, सलिक है अब देखे, अगर पंडित और अच्छूत गले मिलते हैं, तो समाज क्या कहेँगा, अब वो पंडित पंडित नहीं रहा है, कि यह वो अच्छूत से गले मिला, तो पंडित और अच्छूत अगर गले मिलते हैं, तो समाज क्या कहेँगा, पंडित नहीं बचा, मिंस अचूत हो गए दों, सिमिलर लिए अचूत पंडित से गले मिलेगा, तो भी समाज कहेगा कि पंडित नहीं बचा, वो अचूत से गले मिला, इसलिए वो भी अचूत हो गया, तो पंडित नहीं बचा, दोनों क्या हो गए, अचूत हो गया, अचूत अचूत से गले तो यहां सिर्फ एक स्लोबर मनाया गया है समाज के दृष्टी पूर्ण से इसे धर्ण के तरफ नखिजे सिर्फ एक सिंपल लॉजिक लंबे समय तक यारत करने के लिए अपने दिमाग में बिठाएं तो देखें या तो आप मतर्ण करें या समाज के दृष्टी पूर्ण से याद अपना आसान है लंबे समय तक आपको यार रहेगा और फास्ट वोड़ा तो एक बर वापस से देख लेते हैं पंडित पंडित से गजया बिलेगा तो पंडित पंडित अच्छूथ अच्छूद अच्छूद से लगे लेगा तो भी पंडित नहीं रज़ेगा इस अच्छूद फॉर्ट से राएगा सो सिंपर अगर हम एंड के बाल और देखें तो से विध्याइब कीजिए से पंडित किसे पढ़े गया टू को और अच्छूद किसे पढ़े गया अब देखें और मत्रब क्या होता है दिवार दिवार रखना दिवार रखिले किसे अब देखें दिवार मतलब वार ती मिल्स पंडित पंडित। पंडित और बंडित दिवार धाल कर देखें तो इस साल देखें ऊता क्या हो 16 पंडित और अच्छूत दिवार डाल कर ले रहें दिवार के बो साइट पंडित और ये साइट अच्छूत तो पंडित बचा रहेगा अगर आपको पंडित चाहिए तो पंडित मिल जाएगा अच्छूत और पंडीत दीवा डालके लिए उससाइड अच्छूत और इससाइड पंडीत अगर पंडीत आपको चाहिए तो पंडीत बचा हुआ है वह आपको मिल जायगा अच्छूत और अच्छूत partition डालके रख रहें तो पंडित आपको नहीं मिलेगा ना उस तरफ पंडित नहीं मिलेगा पंडित नहीं मतलब अच्छूत अच्छूत मिलेगा एंसर फोर्स परेक्ट अगर एक भी true मिल गया तो true, एक भी true मिला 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 तो false. तो mathematical भून से देखे या logical ही एक slogan बना कर देखे तो भी same answer आगा है. कि आगे इफ देन अगर दो नॉटिकल स्टेप्मेंट्स को आप इफ देन से जॉइंट कर रहे हैं तो फिर वही हम रिजूर करेंगे पंडित ती को समझना है अजूत एफ को समझना है यहां पर अब इस एरो को आपने कहा देखा है यह आपने दिल में देखा है दिल में देखा है मतलब यह लव का लफड़ा है और लव का लफड़ा है मतलब हाथ शादी तक पहुचेए तो इसे शादी के हिसाब से आप याद रखिए पंडित और पंडित शादी करना चाहते हैं तो समाज बोलेगा No problem No problem means what? True Your marriage is true No problem अचूत अचूत शादी करना चाहते हैं, फिर समाज बोलेगा, no problem, your marriage is true, अचूत से शादी करना है, तो no problem, no problem means what, true, but now, पंडित अचूत से शादी करना चाहता है, या अचूत पंडित से शादी करना चाहता है, तो क्या होगा? ऐसे केस में, जब घर पर बोलने की बात आएगी, तो जो पहले है, जो पहले बोलेगा घर पर, वो मारा जाएगा, जो बचेगा वो रिकॉर्ड हो जाएगा, जो घर पर पहले बोलेगा, वो मारा जाएगा, बचा हुला रिकॉर्ड हो जाएगा, बचा हुला मिस, इस वेट्स आप लोगों को ये बात पूरी तरह से समझ में नहीं आई होगी तो let's take a division let's take a division नताये परिया किस तरह से बनाते हैं हम true true false false true false true false पंडित पंडित से साथी करना चाहता है समाज कहेगा no problem your marriage is true अच्छूत अच्छूत से साथी करना चाहता है समाज कहेगा no problem your marriage is true लेकिन पंडित अच्छूत से साथी करना चाहता है या अच्छूत पंडित से साथी करना चाहता है तो जब अपने parents तो बताने जाएगे, तो जो पहले है, P on Q में पहले जो statement है, जो पहले है समझे के वो पहले गर्पर बोलेगा, तो जो पहले गर्पर बोलेगा, वो मारा जाएगा, और जो बचे का वो रिकॉर्ड हो जाएगा। जो पहले है वो पहले दरपन बोलेगा तो वो मारा जाएगा, जो बाद में है वो बच्चे का रिकॉर्ड हो जाएगा तो ये if then statement को आसाजी से याहिक में का तरिक है Last students, same way again, पंडिक हम true को सब्देंगे और अच्तू हम false को सब्देंगे देखते हैं, अगेंस से इंपलिल पेर्स, true true, false false, true false, true false Double L, आगे भी है वो पीछे भी है वो तो बताजी हमारे आगे भी क्या हो सकता है और पीछे भी क्या हो सकता है सरने, हमारा जो सरने होता है हमारे नाम के आगे भी हो सकता है पीछे भी हो सकता है जैसे मैं रमेश सिंग बोलू या सिंग रमेश बोलू दोनों का सेंग में तो आगे भी हो और पीछे भी हो ऐसा क्या है सरनेव है तो इसे सरनेव के हिसाब से समझेगे माल लिजिए कि शादी हो गई शादी होने के बार में हस्पेंट पंडित है वाइप भी पंडित है तो बच्चा जो जन लेगा उसके सरनेव में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी हस्पेंट अच्छूद है वाइप भी अच्छूद है तो जो बच्चा जन लेगा उसके सरनेव में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उसका सर्मनें दी रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर अगर हसबन पंडित है और वाइफ अछूत है तो बच्चे के सर्म निम में प्रॉब्लम होगी ग्रॉब्लम भुवतー तो भी बच्चे के सर्दिम में problem होगी, the false. विश्वर्ट means more, यहाँ पर इस तरह से ध्याद करें, कि यह husband, यह wife है, दोनों की शादि हो जाएगी, तो जो बच्चा जन लेगा, उसके सर्दिम में problem होगी या नहीं, no problem means true, और problem means false, तो बोलो, husband, wife दोनों बच्चे के सर्दिम में कोई problem नहीं होगी, true. लेकिन एक बच्चे के सर्दिम में problem होगी, सर्दिम रखने में problem होगी, वो किसी को भी अपना जाद बता देता है, confused होगा, इस तरह से आप मालगे, तो यहाँ पर जो हम लोगों के लिदिया है, बच्चे के सर्दिम से लिया है, बच्चे का सर्दिम, बच्चे का सर्दिम, बच्चे का सर्दिम, तो मैं चाहूं का फटा फट एक बार सरी स्टिम एक बार वापस से reason देलिया है, तो let's do that, आपको आसानी से लगने समय तक याद रखने में मदद करेगा, बाकी लोग confused होकर काम करेंगे, लेकिन आपको कोई confusion नहीं होगा, फास्ट आपका answer आएगा, okay, let's start, once more, okay, here the prayers, true, true, false, false, true, false, true, false, इसट बताएए, गले मिलना है, पंडित पंडित से गले मिलेगा, पंडित बचा रहेगा, पंडित अचूत से गले मिलेगा, पंडित गाया, अचूत, अचूत पंडित से गले मिलेगा, फिर भी पंडित नहीं बचा, गाया, अच्छूत, अच्छूत से गले मिलेगा, तो महां भी पंडित नहीं है, अच्छूत ही मिलेगा, ओके, नेक्स्ट, यार राइटिंग पेयर्स, प्रू प्रू, फॉल्स, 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 अब बताएगे, दिवार डालता है दोनों के लिए, पंडित और पंडित दिवार डालता है, तो पंडित मिलेगा, दोनों साइट पंडित अविलेगा, पंडित और अच्छूत दिवार डालता है, तो एक साइट पंडित है बचावा, मिल जाये रहे, अच्छूत और पंडित दिवार डालता है, तो दूसरे साइट में पंडित ह तो मिल जायगा। अगर पंडी चलिए तो मिल गाया। लेकिन अचुत और अचुत दिवाट आके रह रहे है। तो दोरो साइड अचुत है, पंडी दूबने जाओके तो नहीं मिलेगा। यहां पर क्या बजायगा। अचुत। फिरू। फॉल्स। True-False, True-False Now you can collect that answer Love-Talapraft means Shadi करना है तो इनकी शादी को समाझ किस नजरे से ले लेगा हो जा हुआ दे। पंदित और पंदित शादी करने हैं No problem, your marriage is true अचूत और अचूत शादी करने हैं No problem, your marriage is true तो पहले गर्ण बोला जाएगा बाद रिकॉर्ड हो जाएगा। लास्ट वन true true false false true false इसे समझे बच्चे ने जम गिया कि उसके सर्नेम में problem होगी या नहीं हो बस गारीज पंडिक पंडित है husband wife सर्नेम में no problem अचूत अचूत है husband wife, surname में no problem, लेकिन एक pandit है, एक अचूत है, surname में problem, एक अचूत है, एक pandit है, surname में problem, okay, this was very easy trick to remember truth value up to a long period, okay, thank you, इसके बाद हम लोग अगले lecture में हैं, बड़े बड़े टुद्टे बना, इन्ही के मदद से बनाना सिखन होए, जैंचो,